दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों राजनीति विज्ञान अथवा नागरिक शास्त्र के अध्यायवार प्रैक्टिस सेट में आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे भारत की संसद, लोकसभा एवं राज्यसभा से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो आपके आगामी परीक्षाओं जैसे LT grade, TGT, PGT, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज और यूजीसी नेट राजनीति विज्ञान के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो राजनीति विज्ञान अथवा नागरिक शास्त्र के अध्यायवार प्रैक्टिस सेट का भाग 28। दोस्तों आज की वीडियो का जो पहला प्रश्न है, देखिए, अपना त्यागपत्र देने के बाद भारत में एक मंत्री को अपने त्यागपत्र के विषय में लोकसभा में व्यक्तिगत वक्तव्य देने के लिए किसकी अनुमति की आवश्यकता होगी? ऑप्शन है प्रधानमंत्री, स्पीकर, राष्ट्रपति या सर्वोच्च न्यायालय। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, स्पीकर की आवश्यकता होगी। अपना त्यागपत्र देने के बाद भारत में किसी मंत्री को अपने त्यागपत्र के विषय में लोकसभा में व्यक्तिगत वक्तव्य देने के लिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं रहे थे? ऑप्शन है H D Deve Gowda, P V Narasimha Rao, Chandrashekhar या मोरारजी देसाई। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, चंद्रशेखर। दोस्तों चंद्रशेखर भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं थे। अगला प्रश्न है, संसद का एक गैर सदस्य अधिकतम कितनी अवधि के लिए मंत्री बना रह सकता है? तो ये अवधि है दोस्तों छः महीने के लिए संसद का एक गैर सदस्य भी मंत्री बना रह सकेगा, लेकिन उसके पूर्व मंत्री कंटिन्यू, मंत्री पद कंटिन्यू करने के लिए उसे संसद की सदस्यता ग्रहण करनी होगी, यानी उसे कहीं से सांसद के रूप में चुना जाना होगा। अगला प्रश्न है, संसदीय शासन में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके पास होती है? तो आप जानते हैं वास्तविक कार्यपालिका शक्ति दोस्तों संसदीय शासन में प्रधानमंत्री के पास होती है, क्योंकि प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल का प्रधान होता है। अगला प्रश्न है, मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा के सदस्यों की संख्या कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों देखिए, मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा के कम से कम 50 सदस्यों से हस्ताक्षरित अनुमोदन सहित जो है प्रस्ताव लाना पड़ेगा। तो सही उत्तर है 50 सदस्यों की संख्या कम से कम होनी चाहिए मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। प्रश्न है कि वह व्यक्ति जो संसद का सदस्य नहीं है केंद्रीय मंत्री बना रह सकता है कितने समय तक? तो ये अवधि है छः माह तक कोई व्यक्ति जो संसद का सदस्य नहीं है वो भी मंत्री बना रह सकता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित प्रावधानों में से कौन सा प्रावधान मंत्रिपरिषद की नियुक्ति और पदच्युति को विवेचित करता है? ऑप्शन है अनुच्छेद 70, अनुच्छेद 72, अनुच्छेद 74 या अनुच्छेद 75। तो सही है अनुच्छेद 75, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा आधिकारिक दस्तावेज भारत से संबंधित है? ऑप्शन है हरित पत्र, श्वेत पत्र, पीत पुस्तिका या नीली पुस्तिका। तो भारत का आधिकारिक दस्तावेज दोस्तों श्वेत पत्र यानी व्हाइट पेपर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे संसद के दोनों सदनों में बोलने, अन्य कार्रवाइयों में शामिल होने, किसी भी संसदीय कमेटी का सदस्य होने का अधिकार तो है, लेकिन उसे वोट देने का अधिकार नहीं है। तो ये कौन है? ये हैं दोस्तों भारत के अटॉर्नी जनरल। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। भारत का महान्यायवादी या अटॉर्नी जनरल दोस्तों संसद के दोनों सदनों में बोल सकता है, कार्रवाइयों में शामिल हो सकता है, लेकिन उसे वोट देने का अधिकार नहीं है। अगला प्रश्न है, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए, उनकी राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति की जाती है, सही है। उनका वेतन सर्वोच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति के समान होता है, सही है। सेवानिवृत्ति के पश्चात वह अन्य सरकारी सेवा के अयोग्य हो जाते हैं, सही है। उनको राष्ट्रपति पदच्युत कर सकते हैं, ये आपका सही नहीं है। आप जो है भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के संबंध में। अगला प्रश्न है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय को उसके द्वारा दिए गए निर्णय अथवा आदेश के पुनर्विलेखन के लिए अधिकृत करता है? ऑप्शन है अनुच्छेद 137, 130, 139 या 138। तो ये सही अनुच्छेद 137 हो जाएगा, जिसमें उच्चतम न्यायालय को उसके द्वारा दिए गए निर्णय अथवा आदेश के पुनर्विलोकन के लिए अधिकृत किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के सीएजी एवं यानी नियंत्रक और महालेखा परीक्षक क्या कार्य करते हैं? तो उत्तर है दोस्तों, भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक सरकारी धन यानी लोक वित्त के संरक्षक के रूप में कार्य करता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, भारत के महान्यायवादी या अटॉर्नी जनरल के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है, सही है। उसमें वही योग्यताएँ होनी चाहिए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की होती हैं। उसे संसद के किसी भी एक सदन का सदस्य होना चाहिए और संसद द्वारा महाभियोग लगाकर हटाया जा सकता है। तो दोस्तों, महान्यायवादी के संबंध में कथन एक और दो सही है कि वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है और दोस्तों उसमें वही योग्यताएँ होनी चाहिए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश में होती हैं। तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, एक और दो, कथन एक और दो आपके सही हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है आपको बताना है। लोक वित्त सरकार के वित्तीय क्रियाकलापों का अध्ययन है, इसके अंतर्गत क्या आता है? तो सही उत्तर है लोक वित्त दोस्तों सरकार के वित्तीय क्रियाकलापों के अध्ययन है, इसके अंतर्गत आते हैं देखिए सार्वजनिक खर्च का परीक्षण, सार्वजनिक राजस्व, वित्तीय प्रशासन या व्यावसायिक बैंकों का कार्य निष्पादन। तो इसमें आपको पूछा गया है कि कौन सा विकल्प गलत है, तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, व्यावसायिक बैंकों के कार्य निष्पादन दोस्तों ये लोक वित्त के अंतर्गत नहीं आते हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कर्तव्यों में से कौन सा एक भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक द्वारा पालन नहीं किया जाता है? भारत की संचित निधि से होने वाले सभी व्ययों का लेखा परीक्षण करना और उनके संबंध में प्रतिवेदन प्रस्तुत करना, ये सीएजी करता है। आकस्मिकता निधि और लोक लेखा से होने वाले सभी व्ययों की लेखा परीक्षा और उनके संबंध में प्रतिवेदन ये भी करता है। सभी व्यापार, देखिए सभी व्यापार, निर्माण, लाभ और हानि लेखाओं की लेखा परीक्षा करना और उसके संबंध में प्रतिवेदन देना, और देखिए सार्वजनिक धन की प्राप्ति और निर्गम का नियंत्रण करना और ये सुनिश्चित करना कि सार्वजनिक राजस्व राजकोष में जमा हो, ये कार्य सीएजी यानी नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का नहीं है। अन्य सभी कार्य ए बी सी जो तीनों विकल्प हैं वो सही हैं। ऑप्शन डी आपका इसके लेखा परीक्षक के द्वारा जो है इसका पालन नहीं किया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक को उसके पद से हटाए जाने की प्रक्रिया किसके समान होती है? तो उत्तर है उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के समान। दोस्तों, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक को उसके पद से उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया के समान ही हटाया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, लोक निधि का अभिभावक किसे कहा जाता है? तो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक दोस्तों लोक निधि या सार्वजनिक वित्त का संरक्षक होता है। अगला प्रश्न है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की टीका टिप्पणी पर उचित कार्रवाई करने की अंतिम जिम्मेदारी किसकी होती है? तो उत्तर है संसद की जिम्मेदारी है नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की टीका टिप्पणी पर अंतिम जिम्मेदारी। अगला प्रश्न है दोस्तों, 1971 का संविधान संशोधन महालेखा नियंत्रक और कर्तव्य शक्तियों की सेवा स्थिति अधिनियम लेखांकन और लेखा परीक्षण को पृथक करता है और सीएजी को लेखों की उत्तरदायित्व या तैयारी के उत्तरदायित्व से मुक्त देता है। ये संशोधन कब किया गया था? तो सही उत्तर है 1976 में दोस्तों ये संशोधन किया गया था, जिसके द्वारा लेखांकन और लेखा परीक्षण को अलग किया गया और सीएजी को लेखों की तैयारी के उत्तरदायित्व से मुक्त किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित अधिकारियों पर विचार कीजिए। देखिए यहाँ पर हैं मंत्रिमंडलीय सचिव, मुख्य निर्वाचन आयुक्त, संघीय मंत्रिमंडल के सदस्य और भारत में मुख्य न्यायाधीश। तो इनका सही अनुक्रम क्या हो जाएगा? तो सही अनुक्रम हो जाएगा दोस्तों, सबसे पहले भारत का मुख्य न्यायाधीश, उसके बाद संघीय मंत्रिमंडल के सदस्य यानी मंत्री, उसके बाद आपका मुख्य निर्वाचन आयुक्त, तो फिर मंत्रिमंडलीय सचिव। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर या सही पदानुक्रम हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के संघ के लेखा संबंधी प्रतिवेदनों को सर्वप्रथम निम्न में से किसको प्रस्तुत किया जाता है? देखिए, लोक लेखा समिति के अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष, भारत के कानून मंत्री या भारत के राष्ट्रपति को। तो सही उत्तर है भारत के राष्ट्रपति को। दोस्तों, भारत के जो नियंत्रक महालेखा परीक्षक के लेखा संबंधी रिपोर्ट हैं उनको सबसे पहले भारत के राष्ट्रपति को प्रस्तुत किया जाता है।
अगला प्रश्न है, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के पद पर नियुक्ति का कार्यकाल कितना है? तो ये अवधि छः वर्ष की होती है। और निम्नलिखित में से कौन संसद की लोक लेखा समिति की बैठकों में उपस्थित रहता है? तो सही उत्तर है भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक दोस्तों, ये संसद की लोक लेखा समिति की बैठकों में उपस्थित होता है। अगला प्रश्न है, भारत सरकार के मुख्य विधि परामर्शदाता कौन होते हैं? तो भारत सरकार के मुख्य विधि परामर्शदाता अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया यानी भारत के महान्यायवादी। और राज्यों में दोस्तों कौन होता है? राज्यों में एडवोकेट जनरल, एडवोकेट जनरल जो होता है या जिसको महाधिवक्ता कहते हैं, ये राज्यों का प्रमुख विधि परामर्शदाता होता है। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम विधि अधिकारी के रूप में कौन जाना जाता है, आपको बताना है। तो उत्तर है भारत का महान्यायवादी, इसको भारत के प्रथम विधि अधिकारी के रूप में जानते हैं। अगला प्रश्न है, सॉलिसिटर जनरल निम्न में से क्या होता है? ऑप्शन है सरकारी अधिवक्ता, राष्ट्रपति का कानूनी अधिकारी, कानूनी सलाहकार या प्रशासनिक अधिकारी। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी दोस्तों, सॉलिसिटर कानूनी सलाहकार होता है। अगला प्रश्न है, संविधान का निम्न अनुच्छेदों में से कौन एक उपबंधित करता है कि मत बराबर होने की दशा में लोकसभा के अध्यक्ष का मत निर्णायक होगा और वह उसका प्रयोग करेगा। तो ये दोस्तों, ये व्यवस्था संविधान के अनुच्छेद 100 में की गई है कि संविधान का या जो किसी पक्ष में किसी मत पर जो मत पड़ते हैं उनमें लोकसभा का अध्यक्ष निर्णायक होगा। यानी दो किसी भी मुद्दे पर दो जो है दोनों पक्षों में, पक्ष और विपक्ष में समान मत देने की स्थिति में जो लोकसभा स्पीकर होता है ये निर्णायक मत का प्रयोग कर सकेगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, लोकसभा में राज्यों के प्रतिनिधित्व को सुमेलित करना है। देखिए, आंध्र प्रदेश में आपकी 25 सीटें हैं लोकसभा की, तमिलनाडु में कितनी? उनतालीस सीटें हैं। इसके अलावा महाराष्ट्र में लोकसभा की दोस्तों 48 सीटें हैं। छत्तीसगढ़ में सबसे कम यहाँ विकल्पों में जो दिया गया है ग्यारह सीटें और पश्चिम बंगाल में बयालीस सीटें। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? देखिए चार तीन, देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं कि आंध्र प्रदेश में पच्चीस सीटें हैं, तो आप इस तरह से सही मिलान कर सकते हैं। ए का तीसरा, बी का चौथा, सी का पहला और डी का पांचवा और ई का दूसरा। तो ऑप्शन डी आपका सही सुमेलन हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है कैसे? तो दोस्तों लोकसभा स्पीकर का निर्वाचन लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा होता है। सभी सदस्य जिसको लोकसभा स्पीकर के रूप में चुनते हैं वही लोकसभा अध्यक्ष होता है। अगला प्रश्न देखिए, आसान सा है, प्रोटेम स्पीकर का कर्तव्य क्या होता है? तो आप जानते हैं नई लोकसभा गठित होने पर जो नए सदस्य होते हैं उनको शपथ दिलाने का कार्य प्रोटेम स्पीकर का होता है।
अगला प्रश्न है, यदि लोकसभा उपाध्यक्ष लोकसभा की अध्यक्षता कर रहे हों तो उन्हें एक अधिकार प्राप्त है कि वो क्या कर सकते हैं। तो सही उत्तर है, लोकसभा के विचार विमर्श में भाग ले सकते हैं, सदस्य के रूप में सदन के समक्ष किसी प्रस्ताव पर मतदान कर सकते हैं, मत बराबरी की अवस्था में मतदान कर सकते हैं या अध्यक्ष की अनुपस्थिति में संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करने का अधिकार नहीं रखते। तो दोस्तों, यदि लोकसभा के उपाध्यक्ष लोकसभा की अध्यक्षता कर रहे हों तो उन्हें ये अधिकार है कि मत बराबरी की अवस्था में वो मतदान कर सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, लोकसभा अध्यक्ष को कैसे हटाया जा सकता है? तो ये प्रक्रिया है लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा बहुमत से पारित संकल्प के माध्यम से लोकसभा अध्यक्ष को हटाया जा सकता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, लोकसभा के प्रक्रिया और कार्य संचालन नियम के अंतर्गत नियम 377 के अधीन लोकसभा के सदस्यों द्वारा एक दिन में अधिकतम कितने मामले उठाए जा सकते हैं? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ये संख्या है 20 मामले। तो दोस्तों, लोकसभा के प्रक्रिया और कार्य संचालन नियम के अंतर्गत नियम 377 के अधीन लोकसभा सदस्यों द्वारा एक दिन में अधिकतम 20 मामले उठाए जा सकते हैं। अगला प्रश्न है, देखिए, निम्न में से कौन सी शक्तियाँ लोकसभा को राज्यसभा की तुलना में अनन्य रूप से प्राप्त हैं? पहला है कि धन यानी वित्त विधेयक केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, सही है। धन विधेयक के निस्तरीकरण अथवा संशोधन के संबंध में सही है और मंत्रिपरिषद के उत्तरदायित्व के संबंध में अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन के संबंध में। तो दोस्तों, राज्यसभा को अनन्य अधिकार अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन के संबंध में प्राप्त है, जबकि लोकसभा धन विधेयक लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। धन विधेयक का निरस्त या संशोधन लोकसभा ही करती है और मंत्रिपरिषद के उत्तरदायित्व लोकसभा का होता है। तो ऑप्शन बी देखिए, एक दो तीन सही है, चौथा आपका सही कथन नहीं है। अगला प्रश्न है लोकसभा का कार्यकाल। दोस्तों देखिए, ये किस प्रकार से परिवर्तित होता है। तो दोस्तों, लोकसभा का जो कार्यकाल है आपातकाल की घोषणा के दौरान एक बार में एक वर्ष तक के लिए बढ़ाया जा सकता है, ये सही है। अगला प्रश्न है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। देखिए, लोकसभा में स्थानों की बात की गई है तो आंध्र प्रदेश, दोस्तों आप देख सकते हैं आंध्र प्रदेश में 25 लोकसभा सीटें सही सुमेलित हैं, असम में 14 सही हैं, पंजाब में 13 और पश्चिम बंगाल में आपकी जो हैं 42 सीटें हैं, यहाँ पर 43 दिया गया है, तो ये सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शन डी सही सुमेलित नहीं है। पश्चिम बंगाल में 42 लोकसभा सीटें हैं, न कि 43।
अगला प्रश्न है, चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा की कुल सदस्य सीटों की संख्या 1971 की जनगणना के आधार पर कर दी गई है। ये तब तक बदली नहीं जाएगी जब तक एक वर्ग वर्ष विशेष के बाद पहली जनगणना नहीं होगी। ये वर्ष विशेष क्या है? तो ये दोस्तों टाइमलाइन 2026 का दिया गया है कि दोस्तों लोकसभा सीटों की संख्या 1971 की जनगणना पर आधारित होगी और ये तब तक नहीं बदली जाएगी जब 2026 के बाद पहली जनगणना नहीं हो जाएगी। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, लोकसभा में केंद्र शासित क्षेत्रों का सर्वाधिक प्रतिनिधित्व कितना हो सकता है? तो दोस्तों ये 20 हो सकता है लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों का सर्वाधिक प्रतिनिधित्व। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों या संघ राज्य क्षेत्रों के समूह में किसकी लोकसभा में केवल एक सीट है? तो देखिए दोस्तों, एक सीट वाले चंडीगढ़, सिक्किम और मिजोरम ये लोकसभा में केवल एक सीट धारित करते हैं। अगला प्रश्न है, लोकसभा के लिए निर्वाचन के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए, निर्वाचक वयस्क मताधिकार के आधार पर होता है, सही है। निर्वाचनों का संचालन निर्वाचन आयोग करता है, सही है। निर्वाचनों के लिए मतदाताओं की सूची को राष्ट्रपति के निर्देशन और नियंत्रण में तैयार किया जाता है, ये सही नहीं है क्योंकि ये निर्वाचन आयोग के निर्देशन में तैयार किया जाता है। और निर्वाचन आयोग के अनुरोध पर राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग को उसके कार्यों के निर्वहन के लिए आवश्यक कर्मचारी वृंद उपलब्ध कराते हैं। तो देखिए सही क्या नहीं है, ये ऑप्शन सी सही नहीं है। निर्वाचनों के लिए मतदाताओं की सूची दोस्तों निर्वाचन आयोग के निरीक्षण निर्देशन में तैयार की जाती है, न कि राष्ट्रपति के। अगला प्रश्न है, लोकसभा के निर्वाचन के लिए नामांकन पत्र। देखिए दोस्तों, ये भारत के किसी नागरिक द्वारा जिसका नाम किसी निर्वाचन क्षेत्र की मतदाता सूची में है, ये दाखिल किया जा सकता है। तो कोई भी व्यक्ति जो भारत का नागरिक हो, जिसका नाम किसी निर्वाचन क्षेत्र की मतदाता सूची में हो, वो लोकसभा निर्वाचन के लिए नामांकन पत्र दाखिल कर सकता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रोटेम स्पीकर सामान्यतः किसे चुना जाता है, आपको बताना है। तो उत्तर है, नवनिर्वाचित लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्यों में से एक को प्रायः प्रोटेम स्पीकर चुना जाता है और इसका कार्य नई निर्वाचित लोकसभा के सदस्यों को शपथ ग्रहण कराना होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए कितने स्थान आरक्षित हैं? तो याद रखिएगा ये स्थान है 84 यानी चौरासी सीटें लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं। अगला प्रश्न है, प्रथम स्पीकर जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, ये कौन थे? तो ये थे जी वी मावलंकर। ये प्रथम लोकसभा स्पीकर थे जिनके विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, आम चुनाव 2019 में पाँच लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों के लिए चुनाव हुआ, इनमें से कितने लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र राज्यों के हैं? तो सही उत्तर है 530। दोस्तों 543 लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में जो 530 निर्वाचन क्षेत्र हैं ये राज्यों से संबंधित हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्रथम जनजाति लोकसभा अध्यक्ष थे? तो ये थे दोस्तों प्रथम जनजाति लोकसभा अध्यक्ष पी ए संगमा। अगला प्रश्न है, लोकसभा चुनाव का कोई प्रत्याशी अपनी जमानत खो देता है यदि उसे प्राप्त नहीं होते हैं कितने मत? तो दोस्तों लोकसभा का कोई प्रत्याशी अपना जमानत खो देता है जब उसे वैध मतों का एक बटे छः वोट नहीं प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है कि लोकसभा की बैठक समाप्त की जा सकती है कैसे? तो ऑप्शन है स्थगन द्वारा, सत्रावसान द्वारा, विघटन द्वारा या उपर्युक्त सभी के द्वारा। तो सही उत्तर है लोकसभा की बैठक सामान्यतः इन सभी के द्वारा समाप्त की जा सकती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संविधान के किस संशोधन ने लोकसभा के सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी थी? तो ये था इकतीसवां संविधान संशोधन। दोस्तों थर्टी फर्स्ट संविधान संशोधन के अनुसार सम, जो है लोकसभा सदस्यों की संख्या 525 से 545 कर दी गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के सत्र का अवसान करने के लिए प्राधिकृत है? कौन है? लोकसभा अध्यक्ष, महान्यायवादी, संसदीय कार्य मंत्री या राष्ट्रपति? तो सही उत्तर है राष्ट्रपति दोस्तों लोकसभा सत्र का अवसान करने के लिए प्राधिकृत है। अगला अगला प्रश्न है, वर्तमान में लोकसभा में निर्वाचन क्षेत्रों के लिए चुनाव व्यय की अधिकतम सीमा कितनी है? तो ये दोस्तों सत्तर लाख रुपए है वर्तमान में लोकसभा के चुनाव व्यय की सीमा। अगला प्रश्न है, निम्न संवैधानिक संशोधन में से कौन से राज्यों का निर्वाचित होने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या में वृद्धि करने से संबंधित है? तो ये हैं दोस्तों सातवां और इकतीसवां संविधान संशोधन, जिसके द्वारा राज्यों से निर्वाचित लोकसभा सदस्यों की संख्या में वृद्धि की गई थी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में अनुसूचित जातियों के आरक्षण का प्रावधान किया गया है? तो ये है अनुच्छेद 330। दोस्तों अनुच्छेद 330 के द्वारा जो है लोकसभा में अनुसूचित जातियों के आरक्षण का प्रावधान किया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अपने पद की शपथ नहीं लेता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या स्पीकर? तो सही उत्तर है स्पीकर। दोस्तों स्पीकर जो है ये अपने पद की शपथ नहीं लेता है। स्पीकर को लोकसभा के सदस्यों द्वारा अपने बीच से ही जो है निर्वाचित किया जाता है। अगला प्रश्न है, राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए प्रतिनिधित्व का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा किया गया है? तो उत्तर है दोस्तों अनुच्छेद 333 के द्वारा। लेकिन वर्तमान में ये एक संविधान संशोधन के द्वारा इस प्रावधान को समाप्त कर दिया गया है। लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधित्व को समाप्त कर दिया गया है। किस अनुच्छेद के तहत आपको बताना है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, लोकसभा का सचिवालय सीधे नियंत्रण में रहता है किसके द्वारा? तो सही उत्तर है लोकसभा अध्यक्ष के सीधे नियंत्रण में लोकसभा सचिवालय रहता है। लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था? तो दोस्तों ये जानना चाहिए आपको, लोकसभा का पहला आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुआ था, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है किस लोकसभा का कार्यकाल लगभग छः वर्ष का था? तो ये था दोस्तों, देखिए पांचवी लोकसभा का कार्यकाल लगभग छः वर्ष का था। पहला, अगला प्रश्न है लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं श्रीमती मीरा कुमार। श्रीमती मीरा कुमार ये लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष रही हैं। राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन कब किया गया था? तो सही उत्तर है उन्नीस सौ बावन में दोस्तों राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन किया गया था। अगला प्रश्न, सूची एक का सूची दो से सुमेलन कराना है दोस्तों। राज्य और राज्यसभा के सदस्यों की संख्या, तो सही सुमेलन आपका इस प्रकार से हो जाएगा। गुजरात में ग्यारह, कर्नाटक में दोस्तों बारह, केरल में आपका, केरल में कितना हो जाएगा नौ और ओडिशा में आपके दस राज्यसभा सदस्यों की संख्या है। तो सही सुमेलन हो जाएगा तीन दो तीन एक चार, यानी ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन राज्यसभा का सदस्य होते हुए भी लोकसभा की कार्रवाई में भाग ले सकता है? तो दोस्तों ऐसा जो आ, कोई भी सदस्य है लोकसभा की कार्रवाई में भाग ले सकता है राज्यसभा का सदस्य होते हुए भी, भी तो ये ऐसा मंत्री जो राज्यसभा का सदस्य हो वो राज्यसभा सदस्य होते हुए भी लोकसभा की कार्रवाई में भाग ले सकता है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा किसी धन विधेयक में सारभूत संशोधन करती है तो उसके बाद क्या होगा? तो दोस्तों लोक राज्यसभा यदि किसी धन विधेयक में संशोधन करती है तो लोकसभा राज्यसभा की अनुशंसाओं को स्वीकार करे या न करे, इस विधेयक पर बिना इस पर कार्रवाई किए या उसको अस्वीकार करके आगे कार्रवाई कर सकती है। अगला प्रश्न है लोकसभा, देखिए दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इसमें राज्य और उनमें आवंटित राज्यसभा सीटों की संख्या दी गई है। आंध्र प्रदेश में देखिए अट्ठारह दिया गया है, ये सही सुमेलित नहीं है क्योंकि आंध्र प्रदेश में ग्यारह राज्यसभा सीटें हैं। इसके अलावा ओडिशा में दस सही है, तमिलनाडु में अट्ठारह सही है और महाराष्ट्र में उन्नीस राज्यसभा सीटें हैं। आंध्र प्रदेश में अट्ठारह नहीं बल्कि ग्यारह राज्यसभा सीटें हैं, तो ऑप्शन ए आपका सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए अर्हताओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें देखिए उम्र कम से कम तीस वर्ष का होना चाहिए, सही है। जहां से अभ्यर्थी को निर्वाचित किया जाना है उस राज्य की मतदाता सूची में मतदाता के रूप में पंजीकृत होना चाहिए, ये जरूरी नहीं है। और राज्य के अंतर्गत लाभ का पद धारित नहीं होना चाहिए, तो ये सही है। तो देखिए एक और तीन, एक और तीन आपके सही हैं, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राज्यसभा का अध्यक्ष होता है? तो आप जानते हैं राज्यसभा का अध्यक्ष भारत का उपराष्ट्रपति, या इसे कहा जाए कि राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है भारत का उपराष्ट्रपति। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि राज्यसभा में धन विधेयक को या तो अस्वीकार करने व संशोधन करने की शक्ति निहित नहीं है, सही है। और राज्यसभा अनुदानों की मांगों पर मतदान नहीं कर सकती, सही है। राज्यसभा में वार्षिक वित्तीय विवरण पर चर्चा नहीं हो सकती है, तो ये हो सकती है राज्यसभा में भी। तो देखिए दोस्तों, एक और दो आपके सही हैं। तो एक और दो कथन सही हैं कि राज्यसभा में धन विधेयक को या तो स्वीकार किया जा सक, या अस्वीकार करने या संशोधन करने की कोई शक्ति नहीं है और अनुदान की मांगों पर मतदान नहीं कर सकती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय के संबंध में विधि बनाने की शक्ति देता है? तो ये अनुच्छेद दोस्तों, ये अनुच्छेद कौन सा है? तो अनुच्छेद दो सौ उनचास दोस्तों, ये ऐसा है कि संसद को राज्य सूची के विषय के संबंध में विधि बनाने की शक्ति देता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन राज्य सूची के विषय के संबंध में विधि बनाने की संसद के बारे में सही नहीं है? राज्यसभा को घोषित करना होगा कि राष्ट्रीय हित में है, सही है। राज्यसभा को उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों में से कम से कम दो तिहाई सदस्यों द्वारा समर्थित संकल्प पारित करना होगा, सही है। ऐसी विधि संपूर्ण भारत या उसके किसी भाग के लिए बनाई जा सकती है और राज्य सूची में सम्मिलित विषय के संबंध में राष्ट्रीय हित में विधि केवल राज्यसभा बना सकती है, ऐसा जरूरी नहीं है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन डी दोस्तों यहाँ पर सही नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन एक भारत के संविधान की चौथी अनुसूची को सही सही वर्णित करता है? तो दोस्तों भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची में राज्यसभा में स्थानों का आवंटन है, यानी प्रत्येक राज्य में कितने राज्यसभा सीटों का आवंटन किया गया है, इसका वर्णन चौथी अनुसूची में किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए <clears throat> राज्यसभा में राज्यों को प्रतिनिधित्व किस आधार पर दिया जाता है? तो भारत में राज्यसभा में जो राज्यों को प्रतिनिधित्व है उनकी जनसंख्या के अनुपात में दिया गया है, इसलिए अधिक जनसंख्या वाले राज्यों में राज्यसभा की सीटें अधिक हैं और कम जनसंख्या वालों में कम हैं। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं किस तरह से? तो राज्यों की विधानसभाओं द्वारा दोस्तों राज्यसभा के सदस्यों का चयन होता है।
अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं कितने वर्षों के लिए आपको बताना है। तो सही उत्तर है राज्यसभा के सदस्य छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए, बहुत ही आसान है। प्रथम अभिनेत्री जो राज्यसभा के लिए नामांकित की गई थी वो कौन है? तो सही उत्तर है नरगिस दत्त। नरगिस दत्त प्रथम अभिनेत्री हैं जिनका नामांकन राज्यसभा के लिए किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत की संचित निधि से जो है धन निकालने के लिए किसका अनुमोदन अनिवार्य होता है? तो ये है भारत की संसद का अनुमोदन जरूरी है भारत की संचित निधि से कोई धन निकालने के लिए। और आज की वीडियो का यानी राजनीति विज्ञान के आज के प्रैक्टिस सेट का टेस्ट का अंतिम प्रश्न है कि ध्यानाकर्षण सूचना के प्रावधान ने निम्नलिखित में से किसके क्षेत्र को सीमित किया है? अल्पावधि चर्चा, प्रश्नकाल, स्थगन प्रस्ताव या शून्यकाल। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, स्थगन प्रस्ताव को। देखिए दोस्तों, ध्यानाकर्षण सूचना के प्रावधान ने स्थगन प्रस्ताव के क्षेत्र को सीमित किया है। तो ये था आज का प्रैक्टिस सेट। इसमें राजनीति विज्ञान अथवा नागरिक शास्त्र से आयोजित की जाने वाली विभिन्न परीक्षाओं के लिए आपने महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व किया और ये प्रश्न आपके आगामी परीक्षाओं जैसे टीजीटी सामाजिक विज्ञान, पीजीटी राजनीति विज्ञान, एलटी ग्रेड सामाजिक विज्ञान, इसके अलावा government inter college, government degree college, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन आदि के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।